अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to education department news. आज की इस वीडियो में हम आपसे शेयर करने जा रहे हैं Board of Revenue के तहत आने वाली नई भर्तियों के बारे में। अगर आप वीडियो में मुकम्मल तफसील को जानना चाहते हैं तो वीडियो के एंड तक हमारे साथ बने रहिए। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, दूसरों से शेयर करें और चैनल को लाजमन सब्सक्राइब कर लें ताकि नए आने वाले नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मौसूल हो सकें। जी तो व्यूवर्स, ये जॉब्स हैं Board of Revenue Punjab में और ये जो पहले मैं आपको बताने जा रही हूँ प्रोविंशियल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के तहत, ये ऑल ओवर the Punjab हैं। इसमें अगर आप ध्यान से देखें तो 22 पोस्ट हैं असिस्टेंट जीआईएस की। इसमें से स्पेशल कोटा पे है एक सीट, ओपन माइनॉरिटी कोटा पे एक सीट और वुमेन कोटा पे है तीन सीट्स। इसकी क्वालिफिकेशन है BS honours second division in geographic information system और स्पेस साइंसेज और ऐसी यूनिवर्सिटी से हो जो एच ई से रिकॉग्नाइज्ड हो। मेल्स के लिए उम्र की हद पैंतीस साल, फीमेल के लिए उम्र की हद अड़तीस साल, जेंडर मेल, डोमिसाइल कहीं से पंजाब का हो सकता है और 80 परसेंट जो जो हंड्रेड मार्क्स का एमसीक्यू पेपर होना है, इसमें 80 परसेंट क्वेश्चन आपके सब्जेक्ट या क्वालिफिकेशन रिलेटेड होंगे और 20 परसेंट जनरल नॉलेज के होंगे। बिल्कुल Board of Revenue में दूसरी सीट्स हैं वो असिस्टेंट आईटी की हैं, इसकी 17 पोस्ट हैं, ओपन मेरिट पे 13 सीटें हैं। इसके लिए क्वालिफिकेशन आपको चाहिए बीएस ऑनर्स कंप्यूटर साइंस में या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में या सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में या कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग में एच ई सी से रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से। मेल्स के लिए उम्र की हद है पैंतीस साल और फीमेल के लिए है उम्र की हद अड़तीस साल। डोमिसाइल ऑल ओवर पंजाब कहीं से भी हो सकता है। जेंडर मेल फीमेल ट्रांसजेंडर कोई भी अप्लाई कर सकता है और इसका भी हंड्रेड मार्क्स का एमसीक्यू टेस्ट होगा, एटी परसेंट सब्जेक्ट रिलेटेड और twenty percent general knowledge. Board of Revenue में दूसरी जॉब स्पेशली डिस्ट्रिक्ट चकवाल में आई हैं, उनको देख लेते हैं। स्टेनोग्राफर बेसिक स्केल फिफ्टीन की तीन सीट्स हैं, इसमें से दो ओपन मेरिट पे हैं और इसके लिए क्वालिफिकेशन चाहिए इंटरमीडिएट या उसके बराबर क्वालिफिकेशन चाहिए किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से। Seventy words per minute in shorthand in English and thirty five words per minute in type writing English में स्पीड चाहिए। कंप्यूटर लिटरेट हो और एम एस ऑफिस बंदा जानता हो। मेल्स के लिए उम्र की हद है बत्तीस साल और फीमेल के लिए है उम्र की हद पैंतीस साल। मेल फीमेल ट्रांसजेंडर कोई भी अप्लाई कर सकता है और डोमिसाइल सिर्फ चकवाल, यानी चकवाल डोमिसाइल के लोगों के लिए ये सुनहरी मौका है क्योंकि इसमें प्लेस ऑफ पोस्टिंग भी चकवाल में ही होगी। तो चकवाल के वो मकामी लोग जिन्होंने इंटरमीडिएट एटलीस्ट किया हुआ है उनके लिए बेसिक पे स्केल की इस जॉब का सुनहरी मौका है।
उसके बाद अगर आप टेस्ट में देखें तो शॉर्ट हैंड एंड टाइपिंग का टेस्ट होगा। इसकी डिटेल ये मौजूद है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। मैं बिला वजह वीडियो को लंबा नहीं खींचूँगी। उसके बाद दूसरी पोस्ट है बेसिक पे स्केल सिक्सटीन की, असिस्टेंट की जॉब्स हैं। ये भी तीन पोस्ट हैं और इसके लिए ग्रेजुएट हो यानी ग्रेजुएशन की हो किसी भी रिकग्नाइज यूनिवर्सिटी से और एटलीस्ट सेकंड डिवीज़न हो। मेल्स के लिए उम्र की हद है बत्तीस साल और फीमेल के लिए है उम्र की हद पैंतीस साल। इसके लिए भी डोमिसाइल चकवाल का होगा और पोस्टिंग चकवाल में ही होगी। इसके लिए भी one paper MCQ type written test होगा हंड्रेड मार्क्स का, नाइन्टी मिनट्स ड्यूरेशन होगी। इसमें क्वेश्चंस होंगे general knowledge, Pakistan studies, current affair, Islamic studies, ethics for non Muslim candidates, geography, basic maths जो आपका नाइन्थ टेंथ लेवल का मैथ्स है, English, Urdu, everyday science and basic computer studies, इससे रिलेटेड सवालात होंगे। यानी आपके ये एसएससी यानी नाइन्थ टेंथ तक के लेवल के सिलेबस के जो क्वेश्चंस हैं ये इसमें शामिल होंगी। इन जॉब्स पे अब अगला सवाल आता है कि 9 सितंबर 2022 को ये जॉब्स रिलीज़ हुई हैं, कहाँ पे, कब और कैसे अप्लाई करना है। इसके अप्लाई का मुकम्मल तरीक़ेकार मैं आपसे शेयर करती हूँ। इन जॉब्स पे अप्लाई करने के लिए आप गूगल सर्च में जाएंगे और सिंपली वहाँ पे लिखेंगे W W W dot P P S C dot G O P dot P K. ये आप देख सकते हैं कि क्योंकि मैंने पेज पहले ओपन किया है तो ये नीचे शो हो रहा है। आप इस वेबसाइट को ओपन करेंगे, ये देखें पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन की वेबसाइट लोड हो रही है। इस वेबसाइट पे ये जॉब, ये आपके पास स्क्रीन ओपन हो जाएगी। इसमें आप करेंगे I have read and understood this. इसके बाद आप ध्यान दें तो ये एडवर्टीज़मेंट नंबर बाईस दो हज़ार बाईस के तहत Board of Revenue में ये जॉब्स एडवर्टाइज़ की गई हैं। इन पे अप्लाई करने के लिए आप जाएंगे अप्लाई ऑनलाइन पे। यहाँ पे आप देखें बहुत सारे और डिपार्टमेंट्स की जॉब्स के साथ साथ Board of Revenue Department की जॉब्स हैं। नीचे आते जाइए तो अब आप ये देखेंगे, ये देखें Board of Revenue Punjab department की assistant GIS, assistant IT, ये ऑल ओवर पंजाब आप कहीं से भी अप्लाई कर सकते हैं, कहीं का भी डोमिसाइल हो। स्टेनोग्राफर और असिस्टेंट, ये सिर्फ Board of Revenue chakwal की हैं। इनमें से जिस भी पोस्ट पे आप अप्लाई करना चाहते हैं, आप फॉर एग्ज़ाम्पल अभी मैं स्टेनोग्राफर पे कर रही हूँ, आप उस पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद पीपीएससी का मतलूबा फॉर्म आप फिल करेंगे। ये देखिए, ये तम कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आप रीड करेंगे और इसके बाद आप प्रोसीड पे आके क्लिक करेंगे।
और उसके बाद ये आप हिदायत पढ़ेंगे, इनको कंफर्म करेंगे। देन उसके बाद आप अप्लाई ऑनलाइन पे जाएंगे और यहाँ पे आप अपनी कंप्लीट एप्लीकेशन फ़िल करेंगे। इसको फ़िल करने से पहले आपने अपना चालान फॉर्म जमा करवाना होगा और पीपीएससी ने बहुत सारे मेथड इंट्रोड्यूस करवा दिए हैं आप चालान फॉर्म जमा करवाने के। जो आपके लिए सूटेबल हो वो आप उस मेथड से जमा करवाएंगे। देन आप अपना ये C N I C number with dashes without dashes डालेंगे और आगे प्रोसीड करेंगे। होप सो आपको प्रोसेस समझ आ गया होगा। अगर समझ आ गया हो तो चैनल को लाजमन सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और दूसरों से शेयर करें।